आप सूब को सावगत है, आज हम पहुंच गए हैं, 24 जून के इशर वरतान में, किसी से किनारा करने ना बहुत असान है, सिच्वेशन से भी किनारा करना बहुत असान है, यह बहुत असान है, लेकिन परमात्मा कहते हैं यह अगर एक आदत पढ़ गयी, तो हम हमेशा ही भाग से किनारा करने के वजए सर्व का सहारा बनने वाले किनार नहीं करते हैं। से कल्प में ब्रह्मारिय प्रिवारों से कलब की बात हुए। उसलिए ब्रह्मा सो देवताइनमा तो परमात्मा कहते हैं हमने सारा चक्र लगाया है ब्रह्मा बाबा के साथ में और सारे ईश्वडि परीवार के साथ में अलग-अलग रूपों में सारे कल्प में ब्रह्मा बाप और ईश्री परिवार के संबंद संपर्क में आने वाली आप श्रेश आत्माएं हो आप किनारा करने वाली नहीं लेकिन विश्व का सारा बनने वाली विश्व कल्यानकरी आत्माएं हो लोग क्या करते हैं जातर सेंटर में गए सेंटर में कोई बैन भाई अच्छे पसंदिया है उसे दूर होगे वहां जाते हैं किसी पर हमें यह से लगा हम वहां चले जाएंगे परमात्मा कहते हैं ऐसा किनारा करोगे तो आपके अंदर वीक्नस रजाएगी आपके अंदर विवेक नहीं आ पाएगा अब हर चीज से भागते रहोगे ल सब्सकारर वर की कि आपके अफियर दागा को क्लियान ऐस परीवार के अभीनाशी करके अब्दै के बीच से निकल नहीं सब्सक्णते में नहीं करिकोर सब दूर और 9 इसनाय संभि होते हैं तो हमारे भी संसकार हमें भी आपस में रिलेशन्शिप सटावा होना चाहिए तूर भागते रहो लोगों के कुछ बुराई देखी लोगों के कुछ आदेते पसंद नहीं है और उनसे दूर भाग गया तो परमादबर कहते हैं परिवार के अविनाशी प्यार के अवस्ता करने अपनी अवस्ता अच्छे बनाने का संकर्प नहीं करना मतलब यह पॉसिबल नहीं है हम अखेले होकर के मेडिटेशन कर लेंगे हम घर में बैटके मुरली सुन लेंगे हमें पसंद नहीं परमादब कहते हैं यही माया का सबसे पहला प्रवेश दूर है और मा इसके सदा मेडिटेशन में होते हैं परमाद कहते हैं यह आदत डाली तो कहां भी टिक नहीं सकेंगे कहीं अच्छा करेगे तरह के परिवार के साथ में जोने की कोशिश करो भाग मत तो आज के यह श्री वर्दाल इसके साद को थो मिशन्ती